हेलो दोस्तों and welcome back to the aquarist world. तो फ्रेंड, जो आज की वीडियो का टॉपिक है वो है do we really need a heater in winter season for our aquariums. क्या अपन को सच में Heater की ज़रूरत रहती है अपने एक्वेरियम्स में विंटर के सीजन में? तो यही बात करने वाले हैं इस वाली पूरी वीडियो में फ्रेंड्स। और ये पहला पार्ट होने वाला है वीडियो का, इसके दूसरा पार्ट और आएगा एक और, वो मैं अभी आपको वीडियो के आगे बताऊंगा कि उस वाले पार्ट में क्या होगा। और इस वाले पार्ट में तो अपन यही बात करने वाले हैं कि अपन को सच में क्या एक Heater की ज़रूरत पड़ती है अपने एक्वेरियम्स में कि नहीं। और इस वाले वीडियोज़ में मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ कि आइडल टेम्परेचर क्या होता है और जो टेम्परेचर होता है aquarium का उसको बढ़ने घटने से क्या दिक्कतें आती हैं अपने aquarium में, अपने फिशेस को क्या दिक्कतें नहीं आती हैं, क्या सच में दिक्कत आती भी हैं कि नहीं, और प्लांट्स वगैरह होते हैं तो उनको क्या दिक्कत आती है, जो इन्वर्टिब्रेट्स होते हैं उन सबको क्या दिक्कतें आती हैं कि नहीं, तो उन सब की बात करेंगे और सबका आपको आइडियल टेम्परेचर बताएंगे और आपको बताएंगे कि आप कैसे अपने aquarium में बहुत अच्छी तरीके से टेम्परेचर को मेंटेन कर सकते हैं, उनका उसका मैनेजमेंट बहुत अच्छी तरीके से कर सकते हैं, वो सब भी बताएंगे आपको। ये भी बताएंगे कि क्या डिजीज़ वगैरह हो जाती हैं फिशेस को ठंडे पानी से, या ज़्यादा गर्म हो रहा है पानी तो उससे क्या डिजीज़ेज हो जाती हैं। और आपको ये भी बताएंगे कि ठंड में जब बहुत ज़्यादा ठंडा होता है aquarium का पानी तो उससे भी क्या फिशेस को होता है और उसकी कैसी फीडिंग देनी चाहिए अपन को, कैसे वाटर चेंजेस करने चाहिए, तो वो सब इस वाली वीडियो में होने वाला है फ्रेंड्स। तो वीडियो एंड तक जरूर देखना और अगर आप नए हैं चैनल पर तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए फ्रेंड्स, बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि सबसे पहले aquarium से रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको AQUARIST WORLD के थ्रू मिले। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं अपनी वाली वीडियो। तो दोस्तों सभी को पता है कि विंटर का सीज़न आ चुका है इंडिया में और सब जगह बहुत ज़्यादा ठंड हो रही है, specially north side of India. जो नॉर्थ साइड है इंडिया का, यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है इन कंपैरिजन तो जो साउथ साइड है वहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड नहीं पड़ती है। नॉर्थ साइड में बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम क्लाइमेट्स होते हैं विंटर के सीज़न में भी और समर्स के सीज़न में भी। और फ्रेंड जो सारी सिटीज़ होती हैं जो कि अपने समुद्री साइड, हमें समुद्र के साइड आती है जिनके पास सी होता है, तो वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पे कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट होता है। और जहाँ पे अपन रहते हैं जैसे कि नॉर्थ वगैरह में है, जहाँ पे सी नहीं है, किसी भी सी सिटी है कोई भी, तो वहाँ पे अगर सी नहीं है तो वहाँ पे सीजनल टाइप क्लाइमेट रहता है। तो कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट क्या रहता है फ्रेंड्स, कॉन्टिनेंटल टाइप में ये रहता है कि बारह महीने ऑलमोस्ट सेम सा ही क्लाइमेट रहता है और बारिश थोड़ी ज़्यादा होती है। और जो सीजनल टाइप क्लाइमेट होता है यहाँ पे सीजन टू वाइज सीजन ही क्लाइमेट चेंज होता है। समर्स में समर्स रहेंगे, विंटर्स में विंटर रहेंगे, रेनी सीजन में ही रेनी सीजन रहेगा, रिट्रेटिंग मानसून वगैरह वो सब एकदम बिल्कुल सीजन के हिसाब से चलता है। तो यहाँ पे सारी कंडीशन बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम होती है। समर्स के टाइम समर्स बहुत मतलब गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ती है, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हाई पहुँच जाता है, अबाउट चालीस पचास डिग्री तक पहुँच जाता है आराम से। और विंटर के सीज़न में भी बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम केसेस हो जाता है। जिस सिटी में मैं रहता हूँ झांसी में, जहाँ यहाँ पे एक्सट्रीम केस अभी तक जो पहुँचा है वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस है। यहाँ पे ज़ीरो डिग्री तक पहुँच जाता है ठंडों में जो टेम्परेचर होता है एटमॉस्फेयर का। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है फिशेस को, क्योंकि जो फिशेस होती हैं वो एक अपन उनको आर्टिफिशियल क्लाइमेट में रखते हैं, एक हैबिटेट में रखते हैं जो कि एकदम पूरा आर्टिफिशियल होता है। उनके लिए एक टैंक रहता है, उसमें पानी भरा रहता है, उसमें अपन उनको नेचुरल चीज़ें देने की कोशिश करते हैं, लेकिन नेचुरल चीज़ तो नेचुरल ही होती है, ये सभी को पता है। इसलिए इन फिशेस को इन aquarium में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है विंटर के सीज़न के थ्रू। अपन लोग को तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत लोगों को बहुत अच्छा लगता है, लेकिन पर्सनली मुझे विंटर सीज़न बिल्कुल ही पसंद नहीं है। वैसे ही ये जो फिशेज़ होती हैं अपने, जिनको अपन अपने aquarium में पेट्स कर, पेट करते हैं, उनको भी विंटर सीजन बिल्कुल ही पसंद नहीं आता है। क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है, जब वो नेचुरल में अगर अगर फिश नेचुरल में रहती है वैसे वाली तो कैप्टिविटी ब्रीड रहती हैं, तो ये तो नेचुरल में करना कभी गई थी ना इनको कभी कैच करके अपन ने पेट किया है, ये तो कैप्टिविटी ब्रीड होती है। लेकिन मैं आपको एग्जांपल बता रहा हूँ, अगर जैसे कोई नेचुरल में फ़िश रहती है तो वो क्या करती है कि जब उसको गर्म पानी की नीड लगती है, जब उसको लगता है कि बहुत ज़्यादा ठंडा हो रहा है टेम्परेचर, तो वो थोड़ा नीचे चली जाती है। तो नीचे क्या होता है, जो सतह होती है, जैसे नदी है या तालाब, उसकी जो सतह होती है उससे जो पानी होता है वो हल्का हल्का सा गर्म होता है, तो उसके जो टेम्परेचर के अकॉर्डिंग आ जाता है, जितने नीचे जाती जाती है उतना ज़्यादा उसको गर्म पानी मिलता जाता है। और अगर उसको नीचे ज़्यादा गर्म पानी हो रहा है और फिर उसको ठंडा पानी चाहिए तो वो ऊपर आ जाती है। तो समर्स के टाइम ज़्यादातर देखा गया है कि ऊपर रहती हैं और विंटर के टाइम देखा गया है कि वो नीचे ही रहती हैं अपने टेम्परेचर के अकॉर्डिंग, क्योंकि सारे ही फिशेस का जो टेम्परेचर होता है वो अलग अलग रहता है। सारी फिशेज अलग अलग टेम्परेचर पर सर्वाइव कर सकती है। गोल्ड फिश एक कोल्ड वाटर फिश है, उसको अगर आप 20 डिग्री सेल्सियस के नीचे भी रखेंगे तो उसको हो सकता है कोई दिक्कत ना आए। इवन कुछ कुछ गोल्ड फिश तो ऐसे भी रह जाते हैं कि ऊपर बर्फ़ की लेयर जमी हो और नीचे गोल्ड फिश तैर रही है, तब भी उन्हें कोई दिक्कत नहीं होती है। लेकिन कुछ कुछ गोल्ड फिश ऐसी होती हैं कि वो हो सकता है उस पर सर्वाइव कर पाए कि नहीं, अपन को नहीं पता। और कुछ कुछ फिशेज ऐसी होती है जैसे कि ऑस्कर वगैरह, अगर इनको आपने बीस बीस डिग्री टेम्परेचर दिया है सेल्सियस तो इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाएगी, हो सकता है इनकी डेथ भी हो जाए इतने टेम्परेचर पर, इतने लो डाउन टेम्परेचर पर, क्योंकि जो ऑस्कर फिश का एक आइडियल टेम्परेचर होता है वो होता है ट्वेंटी एट डिग्री सेल्सियस। तो फ्रेंड्स इनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है विंटर के टाइम पे, क्योंकि इनको अपना हिसाब का टेम्परेचर नहीं मिलता है। तो इसलिए अपन इस वाली जो वीडियो है इसमें मैं आपको बताऊंगा कि क्या दिक्कत होती है, और जो प्लांट्स वगैरह अपन अपने aquarium में लगाते हैं उनको भी बहुत ज़्यादा दिक्कत होती है। उन सबके लिए एक आइडियल टेम्परेचर रहता है कि आप एक आइडियल टेम्परेचर पर रखेंगे तो सारे प्लांट्स आराम से चल जाएंगे, सारी फिशेज आराम से चल जाएंगी। तो वो सब मैं अभी आगे बताऊँगा आपको वीडियो में। और अपन को Heater को अपन को यूज़ करना है कि नहीं करना है और कैसे यूज़ करना है, तो वो सब भी अभी मैं आपको आगे बताऊँगा। तो अब बात कर लेते हैं आइडियल टेम्परेचर की कि कौन से aquarium के लिए कितना आइडियल टेम्परेचर अच्छा रहेगा। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं प्लांटेड टैंक की। तो फ्रेंड जिसमें अपन प्लांट्स लगाते हैं, जो अपना प्लांटेड टैंक होता है उसके लिए जो आइडियल टेम्परेचर होता है प्लांट्स के लिए वो होता है 23 degree Celsius to 25 degree Celsius. ये एकदम आइडियल टेम्परेचर होता है planted aquarium के लिए। इसमें सारे प्लांट बहुत अच्छे तरीके से ग्रो हो जाएंगे, उनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। वैसे अगर इससे थोड़ा सा और कम टेम्परेचर रहेगा, अकेला अगर अकेले प्लांट्स रखें अपने aquarium में तो, तो और अच्छा रहेगा और अच्छे से ग्रो होंगे। About 21 degree Celsius, 22 degree Celsius बहुत अच्छा टेम्परेचर रहेगा प्लांट्स के लिए। लेकिन उससे नीचे जाता है तो थोड़ा दिक्कत हो सकती है प्लांट्स को। लेकिन अगर आप फिशेस भी रखें अपने प्लांट्स के साथ तो आप 23 टू 25 रखिए, क्योंकि फिशेस को उसमें दिक्कत हो जाएगी उससे ज़्यादा नीचे अगर टेम्परेचर गया तो। तो ये था आइडियल टेम्परेचर एक प्लांटेड टैंक का। अब आइडियल टेम्परेचर की बात कर लेते हैं जो कि होता है अपना जिसमें अकेली फिशेस रखते हैं अपन, जिसमें कोई प्लांट्स वगैरह नहीं होते, उन वाले एक्वेरियम्स की। जैसे कि आप नीचे मेरे पीछे aquarium देख रहे हैं, कम्युनिटी टैंक मेरा, जिसमें मेरे ऑस्कर्स, कैट, पैरेट और शिवराम ये सब रखी हुई हैं। तो इसका जो आइडियल टेम्परेचर होगा वो होगा 26 डिग्री सेल्सियस टू 28 डिग्री सेल्सियस, जिसमें कोई भी प्लांट नहीं है, सिर्फ फिशेस रह रही हैं आपकी। तो जैसे कि अपन बोल सकते हैं फ्रेश वाटर aquarium, तो उसके लिए जो एक आइडियल टेम्परेचर होगा वो 26 डिग्री सेल्सियस टू 28 डिग्री सेल्सियस तक का होगा। क्योंकि ये वाली जो फिशेस होती हैं सारी ही टॉप, ट्रॉपिकल टाइप क्लाइमेट की होती हैं, तो इनको यही टेम्परेचर सूट करता है 26 टू 28 degree Celsius, max to max 30, लेकिन 30 के आगे नहीं, दिक्कत आ जाएगी। लेकिन जो एक आइडियल होता है 26 टू 28, इसमें बहुत अच्छे से आपकी सारी फिशेस एक्टिव रहेंगी उनको कोई डिजीज़ होने के टेम्परेचर के, अगर टेम्परेचर से रिगार्डिंग डिजीज़ हो तो टेम्परेचर के रिगार्डिंग डिजीज़ नहीं होगी उनको, किसी और ही चीज़ से होगी, क्योंकि ये एक एकदम आइडियल टेम्परेचर है, इस पर आप बहुत सारी टाइप की फिशेज रख सकते हैं। लेकिन कुछ कुछ ऐसी फिशेज होती हैं, कुछ कुछ ऐसे इनवर्टिब्रेट्स होते हैं जिनके लिए अलग ही टाइप का वो टेम्परेचर चाहिए होता है। तो आप, मैं आपको एक सजेशन दूंगा, अगर आप कोई ऐसे टाइप के इन्वर्टिब्रेट या कोई ऐसी फिश रख रहे हैं जो कि कॉमन नहीं है और ज़्यादा पता नहीं है अगर आपको उसके बारे में, तो मैं आपको एक सजेशन दूंगा कि गूगल करके उसका एक आइडियल टेम्परेचर पहले देख लीजिए और उस आइडियल टेम्परेचर के अकॉर्डिंग उसका टैंक का टेम्परेचर मेंटेन करिए। तो ये हो गया आइडियल टेम्परेचर। तो अब बात कर लेते हैं कि प्लांट्स में क्या दिक्कत आती है जब वाटर का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा लो डाउन हो जाता है। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि जो आइडियल टेम्परेचर होता है प्लांटेड टैंक के लिए वो 23 टू 25 डिग्री सेल्सियस होता है, होता है। लेकिन अगर टेम्परेचर अपन का 18 डिग्री सेल्सियस तक भी गिर गया, जैसा कि मैंने बोला था अगर 21 22 होगा तो बहुत अच्छे तरीके से ग्रो करेंगे प्लांट्स। तो अगर अपना जो टेम्परेचर है वो 18 डिग्री तक पहुंच गया तो प्लांट्स को कोई भी दिक्कत नहीं होगी, बढ़िया ग्रो होंगे, अच्छे तरीके से चलेगा सब कुछ। लेकिन अगर उससे और नीचे गया, जैसे कि 15 डिग्री सेल्सियस तक या 15 डिग्री सेल्सियस हो गया अपने aquarium के वाटर का टेम्परेचर, तो फिर थोड़ी थोड़ी दिक्कत होगी प्लांट्स को। जैसे कि जो उनका मेटाबॉलिज्म है, जो उनका प्रोसेस होता है कि सी ओ टू लेते हैं फिर ओ टू छोड़ते हैं, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं और ऑक्सीजन छोड़ते हैं, तो वो वाला प्रोसेस स्लो हो जाएगा, जो फोटो फोटोसिंथेसिस बोलते हैं वो चीज़ स्लो हो जाएगी उनकी। लेकिन तब भी वो ठीक रहेंगे, उनमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वगैरह नहीं फेस होगी उनको। लेकिन अगर टेम्परेचर बहुत ही ज़्यादा कम हो जाता है, जैसे कि 10 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच गया टेम्परेचर, उससे भी कम हो गया, तब आपके प्लांट्स की प्रॉब्लम विजिबल होने लगेंगी। 10 डिग्री सेल्सियस के नीचे जैसे ही जाता है टेम्परेचर, वैसे ही आपको अपने aquarium के प्लांट्स में जो उनकी प्रॉब्लम्स है वो विजिबल होने लगेंगी। तो ये तो हो गया अपने प्लांट्स का। अब बात कर लेते हैं कि फिशेस को क्या प्रॉब्लम आती है विंटर्स के सीजन में। जब विंटर के सीजन में अपने aquarium के वाटर का टेम्परेचर लो डाउन होता है तो क्या होता है, जो मेटाबॉलिज्म होता है अपने फिशेस का, जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है जिससे वो अपना फूड डाइजेस्ट करते हैं, वो बहुत ज़्यादा स्लो स्लो डाउन हो जाता है वो, वो वाला प्रोसेस फूड डाइजेस्ट होने का। एक तो यही प्रॉब्लम होती है, और दूसरी ये प्रॉब्लम होती है कि इसकी वजह से अगर आपने ओवर फीडिंग वगैरह कर दी तो फिर ब्लोटिंग प्रॉब्लम्स होती हैं अपने उनके स्टमक में, और ठंडे पानी की वजह से वाइट स्पॉट, फंगस, ये सब भी बहुत ज़्यादा दिक्कतें आती हैं। और अगर कुछ ज़्यादा ही टेम्परेचर लो डाउन हो गया तो वो बहुत ज़्यादा स्लो हो जाती हैं, बहुत ज़्यादा लेजी हो जाती हैं, मतलब एकदम लिथार्जिक जैसी हो जाती हैं और एट टू एंड इतनी ज़्यादा वीक पड़ जाती हैं कि उनकी डेथ हो जाती है। तो ये सारी दिक्कतें आती हैं फिशेस के साथ। तो इतना पूरा अपन ने देखा, मैंने आपको बताया कि प्लांट्स के साथ क्या दिक्कत आती है, फिशेस के क्या साथ क्या दिक्कत आती है जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। तो इसका पूरा अगर अपन एनालाइज करें तो ये बात तो पक्की हो गई कि अपन को Heater की तो ज़रूरत हंड्रेड परसेंट है अपने एक्वेरियम्स में विंटर के सीज़न में। लेकिन यहाँ भी एक पॉइंट आता है, अगर आप ऐसी सिटी में रह रहे हैं जहाँ पर टेम्परेचर इतना ज़्यादा कम जाता ही नहीं है, तो फिर आपको वहाँ पे कोई भी ज़रूरत नहीं है Heater की। वो भी अभी मैं आपको आगे बात करूँगा इसी वीडियो में। अब बात कर लेते हैं टेम्परेचर मैनेजमेंट की। तो फ्रेंड्स, विंटर के सीज़न में ये पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ये पार्ट बहुत ज़्यादा ध्यान देना। तो सबसे पहले तो टेम्परेचर मैनेजमेंट के लिए अपन को क्या क्या डिवाइसेस लगेंगे। सबसे पहला फॉरमोस्ट डिवाइस जो लगेगा वो ये जो Heater आते हैं अपने एक्वेरियम्स के लिए, हर टाइप के aquarium के लिए अलग अलग Heater रहते हैं, हर मतलब हर कैपेसिटी के aquarium के लिए, जैसे कि बड़ा aquarium है आपके पास बहुत बड़ा तो उसके लिए बड़ा Heater लगेगा, छोटा लगेगा तो छोटे वॉट का Heater लगेगा। तो वो सब मैं नेक्स्ट वीडियो वाले पार्ट में बात करूंगा कि कितने बड़े aquarium में कौन सा वॉट का Heater लगेगा, तो कैसे लगेगा, कैसे लगाना पड़ेगा, कैसे अपन एफिशिएंसी बढ़ा सकते हैं अपने Heater की, कैसे अपन बिजली का बिल बचा सकते हैं अपने Heater को यूज़ करते करते, क्योंकि बिजली का बिल बहुत ज़्यादा लाते हैं, और कैसे इनको यूज़ करना रहेगा, क्या क्या इसमें प्रिकॉशंस लेने पड़ेंगे, क्या क्या इनके डिसएडवांटेज होते हैं, क्या एडवांटेज होते हैं। तो ये सब मेरा जो नेक्स्ट पार्ट होने वाला है उसमें आने वाला है। तो अभी तो मैं आपको ये बताऊंगा कि जो मैनेजमेंट के लिए जो अपन को डिवाइसेस चाहिए उनमें फॉरमोस्ट डिवाइस ये Heater होने वाला है। और अगर आपके कमरे में डुअल एसी लगा है जो कि गर्म और ठंडा दोनों करता है तो आपको Heater की ज़रूरत नहीं है, वही आपका काम कर देगा। अगर आपका वो गर्म भी करता है तो, तो वो भी काम कर देगा, रूम हीटर्स काम कर देंगे आपके। अगर आप Heater नहीं लगाना चाहते हैं, आपके पास रूम Heater है तो वो भी काम कर देगा। और भी बहुत सारी चीज़ें आती हैं, एक हीटिंग हीटिंग सिस्टम भी आता है एक्वेरियम्स के लिए, वो भी काम कर देगा। और एक और जो डिवाइस का ज़रूरत पड़ेगी जो कि ये तो अगर ये हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है तो वो भी हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट है, उसके बिना तो कुछ हो ही नहीं सकता है, वो है ये थर्मामीटर। ये थर्मामीटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपको पता ही नहीं चलेगा कि अपने aquarium का टेम्परेचर क्या हो रहा है। एक्चुअली इसमें एक रेगुलेटर होता है जिससे अपन को पता चल, अपन सेट कर सकते हैं कि अपन को कितना टेम्परेचर अपने aquarium के वाटर का मेंटेन करना है। लेकिन इन इन वाले हीटरों में यही सबसे बड़ा ग्लिच है कि अब जितना अपन सेट करते हैं कभी भी उतना टेम्परेचर नहीं रहता है, उसके ऊपर या नीचे ही रहता है, मैक्सिमम टाइम ऑफ ऊपर ही रहता है, नीचे तो रहता ही नहीं है। तो इसलिए अपन को एक थर्मामीटर की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है क्योंकि ये Heater इतने ज़्यादा एफिशिएंट नहीं रहते। और इसका ये जो ग्लिच है वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में बात करूंगा, और इसको कैसे प्लेस करते हैं, कहाँ लगाना चाहिए अपने Heater को अपने aquarium में, कैसे जल्दी गर्म करेगा पानी, कैसे एफिशिएंसी बढ़ेगी, तो वो सब मैं आपको बताऊंगा। कैसे आपको साफ़ करना चाहिए Heater और रेगुलरली कैसे सर्विस करनी चाहिए ताकि आपका Heater सालों साल चले। मेरा जो Heater है अपने aquarium का, जो मेरा पीछे ऑस्कर टैंक दिख रहे हैं, ये Heater मेरा ऑलमोस्ट नाइन ईयर्स से चल रहा है। तो आप सोच ही सकते हैं कि मैंने उसका कैसे यूज़ किया होगा। तो वो सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में उसके बारे में शेयर कर दूंगा। तो अभी तो चलिए बात करते हैं टेम्परेचर मैनेजमेंट की, कैसे आपको मैनेज करना है टेम्परेचर के ज़्यादा ज़्यादा बढ़ जाए ना ज़्यादा घट जाए। तो सबसे पहले तो आपको Heater प्लेस करना है, या तो फिर अपन के पास अगर एसी है तो सबसे पहले तो दो बात याद रखिए, या तो अगर आप Heater से मैनेजमेंट कर सकते हैं अपने aquarium का, सिर्फ aquarium का टेम्परेचर मैनेज होगा, या तो फिर रूम टेम्परेचर मैनेज करिए, या तो aquarium का टेम्परेचर मैनेज करिए या तो फिर रूम टेम्परेचर मैनेज करिए। अगर आपने रूम टेम्परेचर मैनेज कर लिया तो फिर आपका aquarium का भी टेम्परेचर मैनेज हो जाएगा, क्योंकि हीट जो है वो ट्रांसफ़र होती है एक दूसरे से। तो जो जब आपके अपने रूम का टेम्परेचर थर्टी डिग्री सेल्सियस होगा तो आपके aquarium के वाटर का भी टेम्परेचर अराउंड ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी एट या थर्टी डिग्री सेल्सियस के ही आसपास होगा, इससे कम तो बिल्कुल हो ही नहीं सकता है। तो आप क्या करिए, अपने एयर कंडीशन पे ही उसके रख दीजिए जो गर्म करता है, तो आपका रूम भी गर्म बना रहेगा, आपके एक्वेरियम्स भी गर्म बने रहेंगे, तो उससे आपका एकदम चलता रहेगा। लेकिन उसमें भी ये मस्ट है, इससे आप चेक करते रहिए कि आपका ज़्यादा कम तो नहीं हो रहा है, पानी का टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ तो नहीं रहा है, तो ये चीज़ मस्ट है, थर्मामीटर होना ही चाहिए। तो ये तो हो गया अगर आपके पास एसी रूम है, रूम्स हैं या तो फिर कुछ भी ऐसा है जिससे आप अपने aquarium का टेम्परेचर मेंटेन कर सकते हैं। नहीं तो फिर ये आते हैं हीटर्स जो अपने aquarium शॉप्स ऑनलाइन कहीं भी मिल सकते हैं, तो ये भी आप यूज़ कर सकते हैं, अपने aquarium में लगाइए और इससे भी आपका जो वाटर होगा aquarium का वो हीटअप हो जाएगा। और इसके थ्रू उसको चेक करिए कि कितना हो रहा है, कितना टेम्परेचर बढ़ रहा है, क्योंकि मैंने जैसा कि बताया ग्लिच रहता है कि कभी ज़्यादा करता है कभी कम, मैक्सिमम टाइम तो ज़्यादा ही टेम्परेचर करता है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आपको दिखाता रहेगा कि आपके aquarium का वाटर कितना है, आपके aquarium के वाटर का टेम्परेचर कितना है, आपके फिश के लिए सूटेबल है कि नहीं है। बहुत सारे टाइप के थर्मामीटर आते हैं, बहुत सारे टाइप के Heater आते हैं, तो इनकी भी बात मैं नेक्स्ट वीडियो में करूँगा जिसमें मैं आपको Heater के बारे में सब कुछ बताऊँगा, कैसे लगाते हैं वो सब, जैसे भी मैंने आपको पहले बताया कैसे एफिशिएंसी बढ़ाते हैं। जो थर्मामीटर है ये ग्लास का आता है, डिजिटल आता है, स्टिकर वाला भी आता है और अच्छे अच्छे आते हैं जो अपन लोग ह्यूमन यूज़ करते हैं, जो कि फ़ारेनहाइट में आता है, वो भी अपन यूज़ कर सकते हैं। वो तो एकदम ऑलमोस्ट बिल्कुल करेक्ट होता है, ये वाले करेक्ट रीडिंग नहीं दिखाते हैं, एक दो टेम्परेचर ऊपर नीचे ही रहता है डिग्री सेल्सियस। तो लेकिन जो अपना ह्यूमन वाला रहता है वो बहुत ज़्यादा करेक्ट रहता है, लेकिन वो फ़ारेनहाइट में रहता है। फ़ारेनहाइट को आपको सेल्सियस में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो वो आप देख सकते हैं। तो बहुत सारे टाइप के आते हैं डिजिटल, वो सब मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूँ। तो और ये जो Heater है ये भी बहुत सारे टाइप के आते हैं, जैसे कि ये ग्लास का Heater हो गया, ये स्टील का Heater हो गया, और भी बहुत तरीके के आते हैं, छोटे छोटे Heater भी आते हैं बेटा fish tank वगैरह के लिए, बहुत सारे चीज़ें आती हैं, हीटिंग पैड्स आते हैं, तो वो सब मैं नेक्स्ट वीडियो में बात करने वाला हूँ सबकी। तो ये तो बात हो गई अपनी टेम्परेचर मैनेजमेंट की। अब बात कर लेते हैं क्या Heater सभी जगह इंपॉर्टेंट है, पूरे इंडिया में इंपॉर्टेंट है, सारी सिटीज़ में इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं नॉर्थ साइड की। तो जो नॉर्थ साइड है, मैं जैसा कि मैंने अभी आपको अपने वीडियो के स्टार्टिंग बताया कि सारी क्लाइमेट्स एकदम एक्सट्रीम लेवल पे पहुंचते हैं यहाँ पे। तो जो ठंड होती है यहाँ पे, ठंड में बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है, दिल्ली साइड, लखनऊ साइड, झांसी जहाँ मैं रहता हूँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है, बिल्कुल बहुत एकदम ठटर वाले देने वाली ठंड पड़ती है यहाँ पे। अबाउट ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक चला जाता है टेम्परेचर, जो एटमोसफेयर का रात में टेम्परेचर होता है, मिनिमम टेम्परेचर इसको बोलते हैं, वो ज़ीरो डिग्री सेल्सियस तक दिखा देता है दिसंबर के एंड तक और जनवरी में। तो आप समझ ही सकते हैं कि वाटर का टेम्परेचर कितना होगा। फिर अगर बाहर का ज़ीरो है तो रूम का होगा फाइव डिग्री सेल्सियस या सिक्स डिग्री या सेवन डिग्री, इससे ज़्यादा तो नहीं हो सकता है। तो अगर रूम का सेवन डिग्री है तो फिर अपने aquarium का ऑलमोस्ट फाइव या सिक्स डिग्री तो होगा ही होगा। तो अपने aquarium का इतना डिग्री सेल्सियस मतलब five to six degree Celsius, मतलब fishes almost dead, plants almost dead, सब कुछ खत्म, सारी लाइफ खत्म अपने aquarium के अंदर से।
खत्म, bye bye, tata, good bye, गया।
इसलिए एक Heater नॉर्थ साइड की सिटीज़ में मस्ट है। अगर आप नॉर्थ साइड की किसी भी सिटी में रहते हैं तो आपको Heater बिल्कुल मस्ट है। अब बात कर लेते हैं साउथ साइड में। और नॉर्थ साइड में ऐसा क्यों होता है फ्रेंड्स? यहाँ पर दो टाइप के क्लाइमेट आते हैं। एक आता है कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट, एक आता है सीजनल टाइप क्लाइमेट। जो कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट होता है जहाँ पे सी वगैरह रहता है, जैसे सिटीज़ हैं जैसे कि मुंबई हो गई, चेन्नई हो गई, कोलकाता हो गई, इनके पास जो है इनका खुद का सी है। तो जो जहाँ पे सी रहता है वहाँ पे कॉन्टिनेंटल टाइप क्लाइमेट रहता है, जहाँ पे बारह महीने एक सा टेम्परेचर चलता है, ना ज़्यादा घटता है ना ज़्यादा बढ़ता है, तो वहाँ पे ऑलमोस्ट मेंटेन रहता है। तो वहाँ पे इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती है Heater की, लेकिन वहाँ भी कभी कभार टेम्परेचर डाउन हो जाता है तो Heater लगाना पड़ जाता है वहाँ पे, लेकिन इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं रहता, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन वाली सिटीज़ में रहता है जहाँ पे सीजनल टाइप क्लाइमेट रहता है, जैसे कि झांसी, दिल्ली, जहाँ पे खुद का सी नहीं है इनके पास। अब बात कर लेते हैं साउथ साउथ सिटीज़ की, जो साउथ में सिटीज़ हैं जैसे कि बेंगलोर हो गया, पुणे हो गया, इनके पास खुद के सी नहीं है, इनके पास भी सीजनल टाइप क्लाइमेट ही मानेंगे क्योंकि इनके पास सी नहीं है, लेकिन तब भी ये सी की सिटी के पास हैं तो इनका भी टेम्परेचर इतना ज़्यादा रेगुलेट नहीं करता है और यहाँ पे भी टेम्प जो Heater है वो उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं माना जाता है, लेकिन तब भी वहाँ पे भी टेम्परेचर कभी कभार बहुत ज़्यादा कम हो जाता है, कभी कभार बढ़ जाता है, तो उसके हिसाब से भी उनको भी मेंटेन करना पड़ता है। तो उनको भी ये दो डिवाइस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है, एक Heater और एक एक Heater और एक थर्मामीटर, तो वहाँ भी इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली पूरे वीडियो के पे मैंने आपको ये सब बताया जो, तो उसमें से दो ही चीज़ आती है सामने कि अपन को Heater ऐसे ही नहीं लगा देना है, हमेशा उसको एनालाइज करके लगाना है कि आपके aquarium का वाटर का टेम्परेचर कितना है वो देखना है। जितना aquarium का टॉप aquarium का वाटर का टेम्परेचर है उसके अकॉर्डिंग अपन को उसको हीट करना है, उसको कूल करना है। तो ये बेसिक थिंग है कि आपको अपने अपन को अपने aquarium के वाटर का टेम्परेचर नापना है, उसको मेजर करना है, उसके अकॉर्डिंग Heater लगाना है, उसके अकॉर्डिंग अपने थर्मामीटर से उसको चेक करते रहना है time to time, period wise period, ताकि अपने जो aquarium के फिशेज हैं वो हेल्दी रहें, उनको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये तो हो गया पूरा टाइम मैनेजमेंट का, और ये सारे ही aquarium में सेम होता है, planted aquarium, fresh water aquarium, marine aquarium, only fish aquarium जिसमें अकेली फिशेज रहती हैं, जैसे कि मरीन में भी आते हैं रीफ टैंक आता है, एक सॉल्ट वाटर टैंक आता है, एक आता है जिसमें मतलब सिर्फ फिशेज रखते हैं मरीन में, एक आता है जिसमें रीफ रखते हैं मतलब कोरल्स वगैरह अलग अलग टाइप के, तो एक वो वाला टैंक आता है, और एक फ्रेश वाटर प्लांटेड टैंक। तो ये सब में ही सेम होता है, सबका ही आपको टेम्परेचर देखना है, आइडियल क्या है, उसके अकॉर्डिंग फिर उसको मेजर करना है अपने aquarium के वाटर को, फिर उसके अकॉर्डिंग आपको Heater को सेट करना है और Heater लगाना है। उसके Heater लगाने के बाद फिर अपन को पीरियड वाइज पीरियड उसके कुछ घंटे बाद कुछ घंटे बाद अबाउट तीन से चार पाँच से छः घंटे बाद उसको चेक करते रहना है कि अपना aquarium का टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ तो नहीं गया, ज़्यादा घट तो नहीं गया, Heater प्रॉपरली काम कर रहा है कि नहीं। तो ये सब सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। ये हो गया पूरा टेम्परेचर मैनेजमेंट का काम। अब मैं आपको आगे बताता हूँ कि डिजीज़ेस क्या क्या हो सकती हैं अपने फिशेस को, और क्या क्या बहुत ज़्यादा कॉमन डिजीजेज होती हैं विंटर में जो कि अपने फिशेस को लग सकती हैं, और क्या क्या अच्छी बात होती है Heater की। तो सबसे पहले तो जो डिजीज़ लगती है सबसे ज़्यादा अपने विंटर्स में अपने फिशेस को, वो होती है स्लो मेटाबॉलिज्म की वजह से जो उनको ब्लोटिंग प्रॉब्लम होती है, जो फिश का स्विमिंग ब्लैडर होता है उसमें एयर भर जाती है, तो ब्लोटिंग प्रॉब्लम होती है सबसे पहले स्लो मेटाबॉलिज्म के थ्रू, जिसमें डाइजेस्टिव सिस्टम स्लो वर्क करना काम कर काम करना चालू कर देता है फिशेस का, जल्दी डाइजेस्ट नहीं करता है फूड, और अपन अगर उनको ज़्यादा फीड कर देते हैं, ओवर फीड कर देते हैं, तो भी यहाँ पे ब्लोटिंग प्रॉब्लम आती है, क्योंकि वो डाइजेस्ट नहीं कर पाती हैं फूड को अच्छे तरीके से। तो ये बहुत ज़्यादा कॉमन है, इसलिए हमेशा जो फीडिंग है अपने फिशेस की विंटर के टाइम पे, वो हमेशा आप अगर उसको दे रहे हैं अबाउट एक चम्मच तो उसको आधा चम्मच कर दीजिए, आधे से भी कम कर दीजिए, पंद्रह पैलेट दे रहे हैं तो दस दीजिए या पाँच दीजिए। तो इस हिसाब से आपको उसकी फीडिंग भी कम करनी है अपने विंटर के सीज़न में। और विंटर के सीज़न में ठंडे पानी से वाइट स्पॉट बहुत ज़्यादा जल्दी आ जाते हैं फिशेस पे, तो वाइट स्पॉट भी एक डेथली मतलब डेथ पे कर दे, डेथ कर देता है फिश की, मार डालता है फिश को, तो वो भी एक डिजीज़ हो जाती है फिश को ठंडे पानी के थ्रू। और ठंडे पानी की वजह से फंगस भी लग जाता है फिशेस को, तो एक वो भी मतलब डिजीज़ है जिससे फिश अपनी मर सकती है। तो इन सबको भी अपन को बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा। और फिश बहुत ज़्यादा लेज़ी भी हो जाती है, लेज़ी होकर मर जाती है फिश, कोई डिजीज़ नहीं है कुछ नहीं है, लेकिन पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है तो उसकी वजह से मर जाएगी। तो ये सारी जो डिजीज़ हैं बहुत ज़्यादा कॉमन है, लेकिन यही डिजीज़ेस कॉमन नहीं बचेंगी अगर आप Heater और थर्मामीटर का प्रॉपरली यूज़ करेंगे, तो ये डिजीज़ तो अपनी फिश को बिल्कुल लग ही नहीं सकते हैं। इसलिए ठंडों में यही डिसीजेज जो हैं वो लगती भी हैं फिशेस को बहुत ज़्यादा, और यही डिसीजेज हैं जो फिशेस को नहीं भी लगती हैं बहुत ज़्यादा, क्योंकि जो लोग इस चीज़ को फॉलो करते हैं उनको फिशेस एकदम हेल्दी रहती हैं, सेफ रहती हैं। जो लोग नहीं करते हैं फॉलो उनकी फिशेस को लग जाती है। तो दोनों जगह इक्वली पार्ट है, लेकिन मैक्सिमम लोग फॉलो करते हैं इस चीज़ को जो भी इस हॉबी में, तो मैक्सिमम फिशेस को नहीं लग पाती है ये डिजीज़ ठंडों में, क्योंकि वाटर का टेम्परेचर एकदम एक्यूरेट रहता है जो रहना चाहिए, क्योंकि गर्मियों में कभी कभी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसकी वजह से भी डिजीजेज हो जाती हैं। तो ये तो हो गए डिजीजेस का पार्ट। अब बात कर लेते हैं वाटर चेंजेस और फीडिंग की बात। जैसे कि मैंने आपको बताई कि फीडिंग थोड़े कम देना है अपन को विंटर के सीजन में, तो वाटर चेंजेस की बात कर लेते हैं। वाटर चेंजेस भी अपन को कम करने हैं। जैसे कि अगर अपन फीडिंग देंगे, उनका मेटाबॉलिज्म स्लो है, डाइजेशन स्लो होगा, वेस्ट कम प्रोड्यूस करेंगी, कम प्रोड्यूस करेंगी वेस्ट, तो अपन को जो अमोनिया है वो कम बनेगी, अमोनिया कम बनेगी, जो वाटर क्वालिटी है वो अच्छी रहेगी। तो अगर आप सात दिन में वाटर चेंज कर रहे हैं तो अब वो सात दिन की जगह पंद्रह दिन, बीस दिन, तीस दिन में वाटर चेंज करिए अपने aquarium का, अगर आपके पास प्रॉपर फिल्ट्रेशन है तो। अगर प्रॉपर फिल्ट्रेशन नहीं है तो आपको रेगुलर वाटर चेंजेस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। लेकिन मेरा सजेशन है प्रॉपर फिल्ट्रेशन के साथ आप थोड़ा वाटर चेंजेस को कम कर दीजिए ठंडों में। ज़्यादा वाटर चेंजेस में क्या होता है, ज़्यादा टेम्परेचर रेगुलेट होता है तो उससे फिशेस को दिक्कत होती है, तो इसलिए वाटर चेंजेस भी कम कर देने चाहिए ठंड में, क्योंकि टेम्प जो वाटर है वो ज़्यादा गंदा होता नहीं है, क्योंकि वेस्ट ज़्यादा प्रोड्यूस होता नहीं है। तो इसलिए ये बात भी हो गई कि वाटर चेंजेस भी अपन को कम करने चाहिए ठंडों में। और अपन को जो लाइट है वो भी थोड़ी कम कर देनी चाहिए अपने सर्दियों के टाइम में, क्योंकि वही मेटाबॉलिज्म, पूरा खेल मेटाबॉलिज्म में टिका हुआ होता है फिश के, तो लाइट भी थोड़ी कम कर दीजिए। फर्टिलाइज़र प्लांट के लिए वो भी थोड़े कम कर दीजिए, क्योंकि उनका भी मेटाबॉलिज्म स्लो होता है कम टेम्परेचर में, उनका भी लिए फर्टिलाइज़र कम कर दिए। और कभी भी एक नया फूड ऐड मत करिए डाइट में अपने फिश के ठंडों के सीज़न में, वो दिक्कत दे सकता है, इसलिए कभी मत करिए नया फूड ऐड।
जो चल रहा है उसी को चलने दें। समर में चेंज करें फूड को, ठंडों में कभी भी कोई भी नया फूड ऐड मत करें और उसको कभी भी ओवर फीडिंग वगैरह मत करें। तो यही थी फ्रेंड्स वीडियो आज की। मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको पता चला होगा कि Heater की ज़रूरत रहती है अपने aquarium में कि नहीं रहती है। अगर अपन ये पूरी वीडियो को एनालाइज करें, सारी प्रॉब्लम्स को अपने दिमाग पर रखें, तो फ्रेंड्स बिल्कुल हाँ ज़रूरत रहती है अपन को Heater की अपने एक्वेरियम्स में, या तो फिर ऐसे कोई एयर कंडीशन रूम के जहाँ पे वो टेम्परेचर को एकदम मेंटेन कर पाए। और क्योंकि फ्रेंड्स जो आसपास का रूम टेम्परेचर वो भी अफेक्ट करता है अपने टैंक को, अपने जो एक्वेरियम्स वगैरह हैं उनको। तो Heater की तो सच में ही बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है, लेकिन कुछ कुछ सिटीज़ हैं इंडिया में जहाँ पे Heater की इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं रहती है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि क्यों नहीं रहती है। तो सबसे पहला जो एक मेन पॉइंट जिसमें अपन को कंक्लूजन भी बोल सकते हैं इस वीडियो का, तो यही रहा है कि सबसे पहले अपने वाटर को मेजर करें, टेम्परेचर कितना है अपने aquarium के वाटर का, उसके अकॉर्डिंग Heater लगाएं और उसके अकॉर्डिंग ही बाद में उसको कुछ घंटों बाद उसको मेजर करते रहें कि टेम्परेचर बढ़ तो नहीं रहा है, कम तो नहीं हो रहा है। तो सिर्फ यही है कि अपन को अपने अपन को Heater जो है वो विंटर समर रेनी सीजन के हिसाब से नहीं लगाना होता है, उसको लगाना होता है अपने aquarium के वाटर के अकॉर्डिंग। तो अगर आपका aquarium का वाटर कम जा रहा है तो ऑब्वियस सी बात है बाहर ठंड होगी तो आपको उसमें Heater लगाना ही पड़ेगा, और ज़्यादा जा रहा है तो उसको आपको थोड़ा कम करना पड़ेगा, वाटर का टेम्परेचर थोड़ा अच्छा सही रखना पड़ेगा। उसकी भी मैं वीडियोस बना चुका हूँ, तो उन सब की वीडियोस मैं लिंक में डाल दूंगा और आई कार्ड पे भी दे दूंगा। फिन रॉट, वाइट स्पॉट, कैसे समर्स में वाटर ठंडा करें, रेनी सीजन में आपको कैसे aquarium का वाटर मैनेजमेंट करना पड़ता है, ठंडों की तो यही वाली वीडियो बना दी मैंने विंटर्स की कैसे मैनेजमेंट करते हैं। और जो नेक्स्ट वीडियो होने वाली है उसमें मैं बताऊंगा कि आप लिए कौन सा बेस्ट Heater रहेगा, किस Heater से कैसी एफिशिएंसी आपको मिल सकती है, कितनी ज़्यादा एफिशिएंसी आप ले सकते हैं एक Heater से, कैसे आप अपना बिजली बिजली का बिल बचा सकते हैं अपने aquarium में Heater को यूज़ करने पे, और कौन सा Heater बेस्ट रहता है, उसके क्या डिसएडवांटेजेस क्या एडवांटेजेस रहते हैं, और उसको कैसे आपको क्लीनिंग वगैरह करनी चाहिए जिससे कि वो बहुत सालों साल चले। अबाउट जैसा कि मैंने बताया था मेरा आठ साल चला था, तो वो सब मैं आपको आगे वाली वीडियोस में बताऊंगा पूरी Heater के मैनेजमेंट की, कैसे उसको लगाना है, किस जगह पे लगाना है aquarium के, कहाँ से जल्दी आपका aquarium का पानी गर्म होगा और आ, कैसे एफिशिएंसी उसकी बढ़ेगी। तो वो सब कुछ फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में होने वाला है। थर्मामीटर कितने टाइप के होते हैं, कितने टाइप के Heater होते हैं, तो वो सब कुछ नेक्स्ट वीडियो में होने वाला है। तो नेक्स्ट वीडियो देखने के लिए भी चैनल सब्सक्राइब कर लेना, और ये वाली वीडियो पसंद आई हो तो भी चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और मेरी सारी वीडियोस डिस्क्रिप्शन में है, सारी बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल हैं, सारी आपको हेल्प आएंगी अगर आप इस वाली हॉबी में हैं तो। उनको भी जाके देखिए, और मुझे इंस्टाग्राम पे भी जाके फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे मेरे दो पेजेस हैं, एक AQUARIST WORLD, एक प्रवेश चौरसिया। जो AQUARIST WORLD वाला है वो इस वाले चैनल के रिगार्डिंग है, सारे ही अपडेट्स उस पर पहले जाते हैं, तो वहाँ पे भी जाके मुझे फॉलो करिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। और मुझे फोटो फोटोग्राफी में अगर आपको इंटरेस्ट है तो मेरे प्रवेश चौरसिया वाला पेज भी आप चेक कर सकते हैं। वहाँ पर मैं अपनी फोटोग्राफ की कुछ स्किल्स वगैरह दिखाता रहता हूँ, फोटोग्राफ वगैरह अपलोड करता रहता हूँ, तो वहाँ भी जाके आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। वो मेरा एक्चुअली पर्सनल पेज भी है। तो आज की वीडियो पसंद आई, होप करता हूँ आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स, और सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स। Thank you.